बेंगॉल वार्यस के सामने तेलगू टाइटन्स हैं, 14 बार ये दोनों टीम्स एक दूसरे से खेली हैं, 5 मरतबा बेंगॉल जीता है, 3 बार तेलगू टाइटन्स जीते हैं ये डू और डाय है, यानि कि नसर अंदास कर सकते हैं, डिफेंडर्स, अंदास भी खाना होगा, नहीं भी खा पाए, क्या बात, क्या कॉंबिनेशन टैकल, बेंच पर जाएए, आराम परमाईए तेलगू टाइटन्स के सिर्फ तीन खिलाडी मौजूद, अब चार हो जाएंगे, सुर्जीत ने ये क्या कर दिया, 335 डेट पॉइंट, प्रो कबड़ी इतिहास में जैन कुन ली, बोनस चाहते हैं, मगर फिलार एक ही दरकार है डीफेंस की, वो उन्हें बेंच पर चाहते ये आ गई डू और डाइट यानि कि आप करेंगे तो ठीक है, नहीं करेंगे तो बेंच पर जाएंगे, डीफेंस यहाँ पर एक बात से खुश है कि बोनस नहीं है लेने के लिए रेडर के पास, डीफेंस को सयम बरतना होगा, सयम तोड़ा लेकिन कामयाबी मिली, महेश तामयाब डिफेंस में, इनके लिए भी डू और डाइड यहाँ पर आ गई है, कुछ जंग आप लड़ते हैं और कुछ जंग आप दर्किनार कर देते हैं, डीफेंस यहाँ पर कह सकता है कि हमारे लिए तो संडे है, मंडे है, आपके लिए मनिंदर काम आपको करना है, हम सि परिकांत तेवतिया, लालस बूरी बला है, कहां निकल सकते थे रक्षित, एक शन की देरी की और शिकार हो गए, डूर डाइड आए, आ देखें जरा किसमें कितना है, दम जी हाँ, अब दम की, एहम की, स्किल्स की, काबिलियत की लड़ाई है, रेडर को अंक लाना है, अग बेंच पर नहीं जाना है, 15 से कम का समय जब शेश लए गया, पॉइंट ले गए, दोनों इडानियन चेर, चेन में थे, मनिंदर काम कर गए, डाइव लगी है, सपोर्ट, देरी सी आया, एक या दो, कम से कम दो लगने सुनी, ओ, माफ की जे, ग्यार्वी रेड डाल रहे है, चार पॉइंट इनके नाम है, अक्सर कोई मुकाबला ऐसा होता नहीं है, बेंगॉल वोरियस का, जिसमें ये स्कोर न करें, आज के दिन अच्छी बात यह है, कि जैंकुन लीक के नाम भी दोरेड है, ओ, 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 फिलाल गाहुल चौधरी रही है, यहाँ पर रिवाइव उनको डीफेंस को कराना होगा, और इस तरफ सबसे खतरनाक डिफेंडर, अबोजार मेगानी सपोर्ट के लिए पहुचे, नगर उससे पहले काम वहाँ पर हो चुका था, अनिल वैल ड़न, अबोजार मेगानी हमेशा सबसे बड़ा खत्रा बने रहते हैं, सोम्बीर की रिस देखिए, ज्यादा को ट्रेवल कभी नहीं करते हैं, मगर राइट कबार ने काम किया, शांदार ब्लॉक, और क्या कॉंबिनेशन टैकल, और अगर आप सोचते हैं कि इसमें सिर्फ एक ही नतीजा होगा, बंगॉल वारियोस के जीत, वो नहीं होगा, और तीन में से दो झाल